नमस्कार दोस्तों, Real Web में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके फ़ोन में Truecaller की एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रही है तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व करेंगे। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो Truecaller एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रही है, इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइज़, जब भी आपके फ़ोन में Truecaller की एप्लीकेशन ओपन नहीं होती है, मोस्टली दो ही कारण होते हैं। तो गाइज़, दोनों मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले तो गाइज़, एप्लीकेशन का अपडेट आ जाता है और एप्लीकेशन को आप अपडेट नहीं करते, उसके लिए आपको प्ले स्टोर के अंदर जाना है और Truecaller सर्च करके इसे अपडेट कर लेना है। अब जैसे ही अपडेट आएगा उसके बाद यहाँ पर ओपन की जगह अपडेट लिखा होगा, इसके ऊपर क्लिक करके आपको पहले एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। जैसे ही अपडेट करेंगे ये प्रॉब्लम आपकी हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। अगर अपडेट करते फिर भी आपकी यही प्रॉब्लम प्रॉब्लम आपकी सॉल्व नहीं हो रही है तो आपको क्या करना होगा, अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन करना होगा। सेटिंग ओपन करने के बाद नीचे की साइड में आएंगे, एक ऑप्शन होगा ऐप्स वाला। यहाँ पर मेरे फ़ोन में ऐप मैनेजमेंट है, आपके फ़ोन में हो सकता है एप्लीकेशन ऐप मैनेजमेंट, यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन होगा, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए। और उसके बाद सबसे ऊपर की साइड में ऐप लिस्ट का ऑप्शन होगा, यहाँ पर ऐप मैनेजर होगा, उसके ऊपर आप क्लिक कीजिए और आपके फ़ोन में जितनी भी एप्लीकेशन रहेगी वो सारी एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगी। अब यहाँ पर एप्लीकेशन के अंदर से आपको Truecaller एप्लीकेशन को ढूंढ लेना। अगर यहाँ पर Truecaller मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो ऊपर की साइड में सर्च बार का भी आपको ऑप्शन जो है मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर Truecaller को हम ओपन करेंगे, उसके बाद यहाँ पर ऐप इन्फो ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे, क्लियर कैच के ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद क्लियर डेटा के ऊपर क्लिक करके इसका जो डेटा रहेगा वो सारा हम क्लियर कर देंगे। उसके बाद फिर से हम अपने फ़ोन में Truecaller एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और उसके बाद hundred percent Truecaller application इस तरह से जो आपके फ़ोन में ओपन हो जाएगी। तो इस तरह से गाइज, अगर आपके फ़ोन में भी Truecaller एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रही है तो इस तरह से इस प्रॉब्लम को आप जो सॉल्व कर सकते हैं।